तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का भारती टेक चैनल पर। मैं हूं आपका अपना दोस्त अजय कुमार भारती। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप ऑनलाइन चालान को कैसे चेक कर सकते हैं। साथ ही ये भी बताऊंगा कि चालान आपका जो कटा हुआ है वो रियल में कटा है या फिर किसी पुलिस वाले ने चालान काटने के बहाने आपको बेवकूफ़ बना दिया है। क्योंकि कई बार होता क्या है कि नकली पुलिस वाले भी कई बार ऐसा देखा गया है और पकड़े भी गए हैं कि वे कहीं भी जाते हैं और चालान काटने लगते हैं और उसका जो रियल कागज़ होता है वो नहीं देते हैं। लेकिन अब सरकार ने ऐसा कदम उठाया है कि अब आप ऑनलाइन चालान को चेक कर सकते हैं। अगर आपको देखना है कि जो पुलिस वाले ने चालान काटा है वो रियल में कटा हुआ चालान है या फिर नहीं कटा है, तो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। बस आपको काम क्या करना है कि अगर आप वीडियो पर पहली बार हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट वीडियो आपको लगातार मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो ऑनलाइन चालान चेक करने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होता है। इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो उस लिंक पर क्लिक करके भी आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और एप्लीकेशन का नाम है एम परिवहन, जो कि गवर्नमेंटेड एप्लीकेशन है और इसकी रेटिंग्स भी काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं 4.4 की रेटिंग्स है और तकरीबन 10 मिलियन से भी ज़्यादा डाउनलोड इससे मिल चुके हैं। तो सिंपली इसे मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। अब इसे मैं ओपन करके आपको इसके फीचर्स को बताता हूँ। तो ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने नज़र आ जाता है, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पर डैशबोर्ड मिल जाता है, आरसी डैशबोर्ड है, डीएल का डैशबोर्ड है, ठीक है। तो सिंपली आपको और थ्री डॉट्स पर आप जाके बहुत सारी डिटेल्स इसकी जो है वो अब आप चेक कर सकते हैं बिना किसी देर के, ठीक है। तो आ, मान लेते हैं कि आपको कोई डिटेल चेक करना है, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पर अपने बाइक का नंबर डालना है, ठीक है। मैं यहाँ पर बाइक का नंबर डालता हूँ यूपी चालीस का, ठीक है। तो ये बाइक नंबर मैंने एंटर कर दी है। उसके बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर लिख के आ जा रहा है कि please note all the activities performs are getting logged for security reason, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने नज़र आ जाता है, ठीक है। अब आपको चालान चेक करना है कि इस बाइक नंबर पर चालान कटा है कि नहीं कटा है। बाइक की डिटेल भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। बाइक नंबर आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा और गाड़ी कौन सी है वो भी शो कर रही है, ठीक है। आपको एड्रेस भी यहाँ पर शो मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर जो नाम है वो क्लियरली शो नहीं करता है, वो सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए हिडन किया जाता है। अच्छा, अब बात करते हैं चालान कैसे चेक करेंगे आप, ठीक है। तो थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर नीचे देखेंगे लिखा हुआ है व्यू चालान, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं उसके बाद होता क्या है कि लिखा है कि चैसिस नंबर, ठीक है, चैसिस नंबर जो होता है वो आपको यहाँ पर फिल करना होता है। तो चौंतीस नंबर जो होता है उसका लास्ट का जो थ्री डिजिट फोर डिजिट है वो आपको यहाँ पर फिल कर देना होता है। तो मैं यहाँ पर सिंपली इसको फिल कर देता हूँ। उसके बाद आपको इंजन नंबर फिल करना है, ठीक है। तो इंजन नंबर जो है वो भी मैं आपको यहाँ पर फिल कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने इंजन नंबर को भी फिल कर दिया। उसके बाद आपको सिंपली व्यू वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि no challan details found again the searched RC number, ठीक है, यानी कि इस नंबर पर कोई भी चालान अभी तक नहीं कटा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आप चालान को व्यू कर सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस में आपने देखा होगा यूट्यूब पर ऐसी फेक की वीडियोस पड़ी हुई हैं जहां पर आपको बेवकूफ़ बनाया जाता है कि इस पर क्लिक करने के बाद आप उसको वॉच कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रियल में और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है, इसमें जो भी चीज़ें आपको बताई गई वो नॉलेजेबल लगी हैं, तब आप इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.